Hello traders and welcome to the channel members. आज हम एल टी टी एस को ट्रेड कर रहे हैं। मोमेंटम बहुत बड़ा है, इस वजह से थोड़ा सा लेट हो गया इसको रिकॉर्ड करने में, because order and stop loss वगैरह लगाने में थोड़ा सा टाइम लग गया। इस वक्त देखिए इसके अंदर 153 क्वांटिटीज़ के साथ हम ट्रेड कर रहे हैं। And order book positions, okay, overall nine thousand rupees के आसपास का प्रॉफिट है। 153 क्वांटिटीज़ हमारी शॉर्ट है यहाँ पर, और ऑर्डर बुक आप देख सकते हैं 153 क्वांटिटीज़ को हमने शॉर्ट किया हुआ है फोर नाइन डबल सिक्स पर, और स्टॉप लॉसेस जो लगाए इसके फोर नाइन एट जीरो पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा रखे हैं। सो एल टी टी एस है four nine eight zero, four nine double six पर अपनी एंट्री है इसके अंदर। सो उम्मीद ऐसी है कि नाइन फिफ्टीन के हाई तक इस प्राइस को डाउन साइड की तरफ गिर जाना चाहिए। नाइन फिफ्टीन का जो हाई है, सो बफर देकर के थोड़ा अप साइड पर फोर एट फाइव फोर के आसपास हम यहाँ पर कोशिश करेंगे टारगेट्स बुक करने की। एक्चुअली ये L T T S life time high पर चल रहा है। लाइफ टाइम हाई पर जब कोई स्टॉक चलता है तो हाइज पर कुछ एक फॉर्मेशन हमें देखनी होती है। एल टी टी एस के अंदर क्या है, मॉर्निंग से ये स्टॉक लगभग चार परसेंट से ज़्यादा का मोमेंटम हमको शो कर चुका है। ओके, एंड अब ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट पर पहुंच जाने के बाद इसने अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया था, यानी कि हाइस को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया था। और एक सिंपल मेथड से अगर हम इसको देखेंगे कि अगर हम सिंपल सी ट्रेंड लाइन इसके अंदर ड्रॉ कर लेंगे ना, तो ये वाला जो एरिया <laughs> बना था, बहुत सिंपल ट्रेड था ये, ये वाला जो एरिया हमारा बना था हमारा एंट्री का पॉइंट था, और जस्ट इसी ट्रेंड लाइन के अप साइड में ही हमने इसके अंदर अपने स्टॉप लॉसेस लगा दिए थे, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर में यहाँ पर। सो जैसे ही प्राइस नीचे गिरा है, हमने वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस ली यहाँ पर, वॉल्यूम्स की कंफर्मेशन लाइक हाइस पर देखिए बायर्स एक्टिव हुए हैं। अगेन जब प्राइस हमारा हाई के ऊपर गया है तो देखिए यहाँ पर बायर्स कमजोर हो गए हैं, और यहाँ पर देखिए सेलर्स, सेलर्स थे उनकी वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ। सेलर्स ने एक फॉर्मेशन यहाँ पर ड्रॉ की और उस फॉर्मेशन के साथ ही साथ प्राइस ने डाउन साइड की तरफ अपना ब्रेकआउट कर दिया। इस चीज़ को समझिएगा कि जो हाइज हमारे लगे हैं दस बजकर पंद्रह मिनट पर जो हमारा हाई लगा है, हाई पर देखिए दोबारा जब प्राइस हमारा पहुंचता है तो वहाँ पर हमारे बायर्स कमज़ोर हैं। ओके, और सेलर्स पूरी तरह से अपनी वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट कर देते हैं। सिर्फ इतनी सी ही चीज़ को देख करके हम यहाँ पर ट्रेड नहीं कर देंगे, हमें कंफर्मेशंस चाहिए थी, जिसकी वजह से हमने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन पुट कर दी, बिकॉज ये लाइफ टाइम हाई पर है। कंफर्मेशंस के लिए हमारी डेली टाइम फ्रेम की जो कैंडल्स हैं वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं होती हैं, तो जिसकी वजह से कुछ कंफर्मेशंस भी हमको लेने पड़ते हैं और उन कंफर्मेशंस के बाद ही हमको अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। सो लगभग फोर्टी रुपये का स्टॉप लॉस हमारा है, वन फिफ्टी थ्री क्वान्टिटीज़ हमारी आई है। एंड पोजीशन बुक में अगर हम देखें तो ठीक है, टेन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का हमारा प्रॉफिट इस वक्त का रनिंग है। सो हमारे ट्रेड चल रहा है। अब देखिए ये कुछ फॉर्मेशंस हैं। अब इन फॉर्मेशंस को अगर डाउन साइड की तरफ प्राइस ने ब्रेकआउट किया तो यहाँ पर सपोर्ट्स डाउन साइड की तरफ ब्रेक होंगे और प्राइस जो हमारी उम्मीद है कि नाइन फिफ्टीन के हाई तक पहुँचना चाहिए। अगर मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ गिरती है तो अपना ये जो छोटा सा स्विंग लगा रखा है मार्केट ने, ये वाला देखिए, ये जो गैप दे रखा है, ये इसके लिए एक सपोर्ट सपोर्ट पॉइंट बन सकता है। ओके, ये वाला एरिया ये इसके लिए एक सपोर्ट पॉइंट बन, बन सकता है। अगर मार्केट ने नाइन फिफ्टीन का लो भी ब्रेक कर दिया 915 का लो ही एक तरह से हम बोलेंगे तो मार्केट यहाँ तक गिर सकती है। हम वेट करेंगे बिकॉज मोमेंटम्स बहुत अच्छे मार्केट शो कर रही है। एक रिजेक्शन आया, रिजेक्शन के बाद अगर ये डाउन साइड की तरफ ब्रेक होगा तो फिर से मोमेंटम्स इसकी कंटिन्यू रह सकती है। ये फर्स्ट थिंग है। एंड सेकंड चैप्टर हम अपना आज यहाँ पर पढ़ेंगे और उस एक कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से आ, समझने की और हम अपनी तरफ से समझाने की कोशिश करेंगे। ओके, सो ये ट्रेड भी एंजॉय करते हैं एंड अपने कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। सो मेंबर्स, LTTS के अंदर से हम बाहर निकल चुके हैं। शुरुआत में हमको अपने टारगेट बुक करने से पहले लग रहा था कि ये जो ग्रीन लाइन हमने ड्रॉ की यहाँ से प्राइस रिट्रेस हो सकता है अपसाइड की तरफ, बट जो हमने अपने टारगेट्स बुक किए 915 का जो हमने आपसे हाई बोला था, प्राइस देखिए एग्जैक्ट उसी लेवल पर आ जाने के बाद अपसाइड की तरफ निकल गया था। सो, थोड़ा सा बफर दे करके एग्जैक्ट 915 का है नहीं, थोड़ा सा बफर दे करके हमने अपनी सभी टारगेट्स बुक किए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एग्जैक्ट 153 क्वान्टिटीज़ को हमने जो बाई कर लिया है 4854.65, 484.65। सो एग्जैक्ट इस लेवल पर हमने बाई कर लिया और स्टॉप लॉस ऑर्डर में स्टॉप लॉस ऑर्डर यहाँ से पूरा का पूरा कैंसिल कर दिया। और प्रॉफिट जो आज के दिन हमको ओवरऑल हुआ है सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट है, seventeen thousand two hundred and twenty four rupees का प्रॉफिट है।
So risk and reward ratio बहुत अच्छा आज के दिन हमको मिला है एंड ये पूरी तरह से जो रिज़ल्ट हमें है मिला है या फिर जो परिणाम हम बोलेंगे ये अपने पेशेंस लेवल का ही है। हमारी जो अपनी एनालिसिस होगी, हम अपनी उस एनालिसिस के ऊपर कितना बिलीव करते हैं, जिस लेवल पर हमने अपनी एंट्री ली है, जो लेवल हमने अपने स्टॉप लॉसेस के लिए लगाए हैं वो कितने सही हैं, कितने परफेक्ट हैं, इसके ऊपर डिपेंड करता है आपकी एक्यूरेसी। यहाँ से देखिए प्राइस ने अपने हाइज ब्रेक करने शुरू कर दी थी, जैसे ये ग्रीन वाली जो कैंडल है अपनी, इसके हाइज देखिए ब्रेक हो गए थे, बट बिलीफ मेरा था कि प्राइस हाई की तरफ तो जा रहा है, एल टी टी एस अपने जिस रेंज को ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ आया है, डाउन में यानी कि 915 का हाई जो हमने अपना टारगेट लगा रखा है, अगर मार्केट को अप साइड की तरफ भी जाना है तो 915 के हाई के पास से ही प्राइस सपोर्ट लेकर के मे भी चांस है कि वो ऊपर जाएगा। सो हमने यहाँ पर वेट किया है और देख सकते हैं 915 के हाई को टच करने के बाद इसके अंदर ये ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। और अब अगर मार्केट अप साइड की तरफ जाती है तो ये वाला रेजिस्टेंस ब्रेक करके मार्केट अप साइड की तरफ आपको मूव करते हुए दिखाई पड़ सकती है। बाय द वे यहाँ पर सारी क्वांटिटीज़ हमने बुक कर ली हैं और सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट है, एक सफिशियंट, एक डिसेंट प्रॉफिट हमारा आज के दिन का। ओके, सो आज का ये ट्रेडिंग सेशन हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। आई होप कि आपने इससे काफ़ी कुछ सीखा होगा। सीखा इन द सेंस कि सारा गेम बस पेशेंस का है। एक एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट्स लगा करके मैं बैठ जाना है। स्टडी सही होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि गलत स्टडी करके उसके भी ऊपर बिलीव करके हम बैठ गए हैं। सीखिए, सीखने के बाद थोड़ा पेशेंस को परफेक्ट बनाने की कोशिश कीजिए, अपने पेशेंस को हाई लेवल तक ले जाने की कोशिश करिए। आप कभी भी किसी जो कॉल वगैरह देते हैं या कोई भी आपको अगर कोई टिप्स देते हैं तो आप किसी की कॉल या टिप्स के ऊपर कुछ प्रॉफिट नहीं निकाल सकते, कभी प्रॉफिट नहीं बन सकते। सीखना ज़रूरी है, अगर आपको काम करना है तो आप ही को सीखना पड़ेगा। जब प्रैक्टिस आपकी एक सही रास्ते पर होगी तो प्रॉफिट्स भी ऑटोमेटिक होंगे। सिस्टम होना ज़रूरी है, money management and risk management होना कंपलसरी है। ओके, सो एल टी टी एस को हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं। सो थैंक यू एंड अच्छा लगता है जब प्रॉफिट्स हमारी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा के होते हैं। हमें लगा था कि हमें अपने टारगेट स्ट्रेच करने पड़ेंगे, बट हमने अपने टारगेट सॉरी अपने टारगेट्स हमको रिवाइज करने पड़ेंगे, बट हमने कोई भी टारगेट्स अपने रिवाइज नहीं किया। वन रेशियो एट से भी ज़्यादा का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमको देखने को मिला है। काफ़ी अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आज के दिन का। Okay, so thank you and अब हम बढ़ते हैं आज के अपने टॉपिक की तरफ। अंट वॉल्यूम। अंट वॉल्यूम का मतलब कि पूरे दिन में, पूरे दिन का जो अपना ट्रेडिंग का पीरियड होगा उसमें तरह तरह की वॉल्यूम्स जनरेट होती हैं, हर तरह की वॉल्यूम जनरेट होती है, छोटी बड़ी मीडियम, काफ़ी काफ़ी तरह की वॉल्यूम्स होंगी। लाइक ये हमारा वॉल्यूम का प्रोसेस चल रहा है, अनयूजुअल सी वॉल्यूम भी आ जाती है। चलिए अब मान लीजिए ये अपनी वॉल्यूम्स हैं। अंट वॉल्यूम कौन सी होगी कि पूरे दिन के प्रोसेस में हमें देखना है कोई ऐसी एक जगह जहां पर बायर्स या सेलर्स ने सबसे कम इंटरेस्ट लिया हो, मतलब वहां पर बाकी जगह से ज़्यादा, बाकी जगह से ज़्यादा सबसे कम इंटरेस्ट हमें शो होना चाहिए। ज़्यादा इंटरेस्ट पर तो सभी की नज़र रहती है कि इस जगह पर आपकी सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है, यानी कि ये जो एरिया हमारा है ये ऐसा एरिया है कि जहाँ पर बायर्स और सेलर्स ने सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट लिया है। ओके, तो इस पर तो सबकी नज़र रहेगी। हमें उस जगह पर भी नज़र डालनी है कि जिस जगह पर बायर्स और सेलर्स में बायर्स और सेलर्स बिल्कुल भी नहीं है, वो हमें पता कैसे चलेगा? Through volumes. Ant in the sense सबसे महीन, सबसे छोटी वॉल्यूम आपको देखनी है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर ऐसा मान करके चल रहे हैं कि सबसे कम वॉल्यूम जो हमको शो हो रही है इस फर्स्ट वाली कैंडल में शो हो रही है, ये वाली कैंडल। इस एक कैंडल का हमको यूज करना है, इस वाली वॉल्यूम का। अच्छा, इसका यूज कैसे होगा? इन बिटवीन हाई या फिर लो, ये तीन जगह होती है ना अपने charts के ऊपर। इन बिटवीन का मतलब, इसको इरेज करते हैं, इन बिटवीन का मतलब कि ये अपना पूरा ट्रेडिंग का सेशन चला है। एक तो हो गया हमारा ये हाई, एक हो गया हमारा ये लो, ये है हमारा इन बिटवीन या मिडिल एरिया बोल सकते हैं। ओके, ये मिडिल पॉइंट अपना। अब ये वाली जो अपनी वॉल्यूम है इसकी कुछ जगह होती हैं कि लाइक अगर अंट वॉल्यूम आपको बिल्कुल टॉप पर मिल रही है या फिर बिल्कुल बॉटम पर मिल रही है या फिर बिल्कुल ही मिडिल पॉइंट पर मिल रही है। अगर हमें हाई या फिर लो पर मिलती है तो ये जगह सबसे बेस्ट मानी जाती है। अगर हमें इन बिटवीन कहीं मिलती है, यूज हम तब भी इसका कर लेंगे, बट एक्यूरेसी थोड़ी सी कम हो जाती है, थोड़ी सी एक्यूरेसी इसकी कम मिलेंगे आपको। इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या बोलती है हमको कि वो जगह जहां पर बायर्स और सेलर्स में सबसे कम इंटरेस्ट लिया गया है, है ना, सबसे कम इंटरेस्ट मतलब उस जगह पर किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है। हम वेट करेंगे किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर, मतलब किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट का हम वेट करते हैं। लाइक कि ये वाला जो एरिया है आपका ये 500 का है, ये वाला एरिया हमारा है 450 का। ओके, ये 450 का एरिया है। तो 450 के एरिया में किसी का कोई इंटरेस्ट नहीं है। ओके, अभी कोई इंटरेस्ट नहीं है, यानी हम इसका यूज कब कर सकते हैं, हम इसका हाई एंड लो मार्क कर लेंगे, जो सबसे कम वॉल्यूम है, हम इसका हाई और लो मार्क कर लेंगे। अच्छा, आप ये बात मानते हो कि जिस एरिया पर किसी का भी इंटरेस्ट नहीं था पिछले दिनों में, तो मे बी चांस है कि आज भी नहीं होना चाहिए, इसीलिए तो प्रीवियस डे में सबसे कम वॉल्यूम आई है ना। अब जिस लेवल पर सबसे कम इंटरेस्ट है वहां पर आपको प्रीवियस डे से ज्यादा का इंटरेस्ट अगर मार्केट ने शो कर दिया तो उसका क्या मतलब होता है कि ये वाला जो फिल इन द ब्लैंक्स है, मतलब ये एरिया अपना ब्लैंक है, यहां पर मार्केट उसको फिल करने की कोशिश करती है। ये एरिया हमारे लिए एक पर्टिकुलर सपोर्ट या फिर एक रेजिस्टेंस पॉइंट बन जाता है नेक्स्ट डे के ट्रेडिंग सेशन के लिए। इसको चार्ट में देखिए, सीधे फेसबुक का चार्ट है, यहाँ पर सबसे कम वॉल्यूम कहाँ पर होगी? ये अपना पूरा दिन ख़त्म हो गया था। 2.725, 2.7, आई थिंक यही सबसे कमज़ोर वॉल्यूम है हमारी। 2.725 है और ये 2.7 है। ओके, सबसे कमज़ोर वॉल्यूम ये वाली है हमारी। हम सिंपली क्या करेंगे, इसका लो और इसका हाई हमें ये मार्क कर लेना है। हम देखेंगे कि क्या नेक्स्ट डे हमारी इस कैंडल ने, कहाँ चली गई ये वाली कैंडल, क्या नेक्स्ट डे हमारी इस वाली कैंडल ने कोई इफेक्ट डाला है चार्ट के ऊपर या नहीं डाला है। अगर हम देखें तो सबसे कम इंटरेस्ट रखने वाली वॉल्यूम या सबसे कम इंटरेस्ट जहां पर मार्केट ने शो किया है, देखिए मार्केट ने अगेन सेम मार्केट ने उसी सेम लेवल पर आज आ करके आगे का अपना सपोर्ट फाइंड कर लिया, सेम जगह पर सपोर्ट लिया है और आज की मार्केट सेम लेवल से अपसाइड की तरफ चली गई, इसी पॉइंट से अपसाइड की तरफ। ये वाली जो रेंज है, मतलब सबसे कम इंटरेस्ट जहां पर आपको शो कर रही है कैंडल, क्या हायर टाइम फ्रेम पर भी हमको वहां पर कुछ सपोर्ट या रेजिस्टेंस मार्केट बना करके दे रही है? हमने कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ प्रीवियस डे की जो सबसे कम वॉल्यूम आई है जिस कैंडल में, हमने सिर्फ उसका हाई और लो मार्क कर लिया, यानी कि उसने हमको एक रेंज बना करके दे दी। हायर टाइम फ्रेम पर भी आप देखोगे तो वहीं पर कहीं आपको मार्केट सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेती हुई दिख सकती है। आप किसी भी चार्ट को उठा करके देख सकते हैं, किसी भी सिंपल सिंगल किसी एक चार्ट को। हमें सिंपल से इस एक कैंडल को देखना है, इसका यूज किस तरह से होगा ये आने वाली क्लासेस, किसी भी तरह का कोई यूज हम नहीं बताएंगे आपको अभी। आने वाली क्लासेस में आपको इसके यूजेस पता चलेंगे कि किस लेवल पर हम इसका यूज कर सकते हैं। अभी के लिए सिर्फ आप इतना समझ सकते हैं कि ये कैंडल एक बहुत इंपॉर्टेंट रेंज ड्रॉ करती है मेरे लिए, और सेम कैंडल हमें फाइंड करनी है, सेम कैंडल को ऑब्जर्व करना है कि मार्केट जब हमारी इस एक कैंडल पर आती है तो वहां पर प्राइसेस के मूवमेंट क्या हो जाते हैं नेक्स्ट डे के लिए। इससे ज्यादा और कुछ नहीं करना आपको। मान लीजिए एप्पल का चार्ट है हमारा, यहाँ पर हमें सबसे कम वॉल्यूम देखनी है, सबसे कम, तो ये 7.886, ये ज़्यादा है, ये ज़्यादा है, ये ग्रीन वाली कैंडल यही सबसे कम है। मतलब ये वो एरिया है जहाँ पर प्राइसेस ने जो हमारे सेलर्स या बायर्स से सबसे कम इंटरेस्ट यहाँ पर लिया हो।
राकेश जी, ऐसा बहुत रेयर केस में होता है। मतलब हम अगर आपको बताएं तो पाँच से दस साल में कहीं आपको एक ऐसा चार्ट दिखेगा जब जब इस तरह की कैंडल्स फॉर्म होंगी। नाइन फिफ्टी या थ्री ट्वेंटी फाइव पर आपको कभी भी सबसे कम वॉल्यूम नहीं दिखेगा, कभी भी नहीं दिख सकता। अगर दिखता है तो वैलिड हो जाएगा वो भी, बट ऐसा होता नहीं। Seven point eight eight six eight eight, okay, ये वाली ग्रीन कैंडल हमारी। क्या नेक्स्ट डे मार्केट ने हमारी उस रेंज पर कुछ एक्टिविटी की है या नहीं की है? सिर्फ आपको इतना सा काम करना है और पूरे वीक ये एक्सरसाइज चलेगी आपकी। सिंपल सी चीज़ है, होमवर्क हम आपको एक बार फिर से रिपीट कर दें। हमारी इस छोटी सी प्रीवियस डे में जहां पर सबसे कम वॉल्यूम आई होगी उसको हमें मार्क कर लेना है, गलती मत कीजिएगा इसमें कोई भी, उसको हमें मार्क, उसमें काफ़ी प्रैक्टिस लगेगी आप लोगों की। ऐसा नहीं है कि दो बार तीन बार देख ले, क्योंकि पॉइंट पॉइंट का भी फर्क होता है। ओके, इजी है, थोड़ा सा फोकस करेंगे तब, मतलब ऐसे अगर लापरवाही के साथ देखेंगे तो मिस, मिस्टेक हो सकती है आपसे। मार्क कर लेना है, मार्क करके देखना है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हमारी इस वॉल्यूम ने क्या इफेक्ट डाला है नेक्स्ट डे के ट्रेडिंग, नेक्स्ट डे के ट्रेडिंग सेशन के चार्ट के ऊपर। क्या प्राइस वहां से अप साइड की तरफ गया या फिर डाउन साइड की तरफ आया है? ओके, सपोर्ट्स लिए गए हैं या फिर रेजिस्टेंस लिए गए हैं। मार्केट हमारी उस वाली कैंडल की जब ऊपर ओपन होती है तो किस तरह का उसके अंदर मूवमेंट होते हैं। डाउन साइड की तरफ ओपन होती है, मतलब सबसे कम वॉल्यूम के जब डाउन साइड की तरफ मार्केट ओपन हो रही है तो इसके अंदर में किस तरह के मूवमेंट्स होते हैं। आपको सिंपल सी ये चीज देखनी है, कोई भी इसके अंदर साइंस नहीं लगेगा, सिंपल सी चीज है। और यही आपको ऑब्जर्व करना है पूरे वीक कि हमारी इस एक कैंडल का नेक्स्ट डे के ट्रेडिंग चार्ट के ऊपर क्या असर पड़ता है। ओके, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। वॉल्यूम्स का बहुत बड़ा एक योगदान होता है हमारे चार्ट की फॉर्मेशन में, जिसको देखना कंपलसरी होता है। ओके, इसी तरह की कुछ कुछ आपको हम चार्ट पैटर्न बता देंगे, कुछ टूल्स होंगे। मतलब ये वॉल्यूम्स को देखना भी ये क्या, ये कोई मैजिक नहीं है, ये जस्ट एक टूल है। टूल किस चीज़ के लिए है? चार्ट को रीड करने का, Price Action को पकड़ने का, उसको समझने का एक टूल है। मतलब इसने क्या कर दिया, कुछ जादू थोड़ी ना कर दिया। बस इस एक कैंडल से हमको क्या, हमने इसका सहारा लिया कि नेक्स्ट डे अगर प्राइस हमारी इस रेंज पर क्या सपोर्ट लेती है या फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया जाता है। सिर्फ इतनी सी चीज़ आपको देखनी है।
इसके अलावा और कोई काम नहीं करना। इसमें अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग क्लियर कर सकते हो, वरना अब हम लोग कल मिलेंगे और कल आपको एक्सेस दिया जाएगा आपके सॉफ्टवेयर का। ओके, चलिए, आई थिंक क्वेश्चंस नहीं है, सो क्लास हम लोग यहीं पर अपनी क्लोज करते हैं। एक सेकेंड, प्रीवियस सौरभ, सौरभ क्या डाउट था? अपना माइक अनम्यूट कर सकते हैं।
हेलो
जी हाँ बोलिए।
सर, एक बार ये टाटा कंज्यूमर का चार्ट ओपन कर सकते हैं आप? उसमें डाउट था।
टाटा कंज्यूमर,
इक्कीस सितंबर का
हम्म
ग्यारह दस और ग्यारह पंद्रह वाली कैंडल सर, इक्कीस को।
हम्म
तो सर इसको एस सी एफ कंसीडर करेंगे क्या, क्योंकि ये नीचे से ओपन हुई है और ऊपर जाके क्लोज हुई है?
जी नहीं, इसको कंसीडर नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे ना सर?
जी नहीं।
और सर एक और डाउट था, जैसे मतलब दोनों कैंडल एक कलर की हो
हम्म
तो उसको भी कंसीडर करेंगे एस सी एफ में?
नहीं, उसको भी कंसीडर नहीं करेंगे। ओपन प्राइस ब्रेक होना चाहिए, कलर चेंज रहते हैं।
ओके सर।
हम्म
और हेल्थी कैंडल होना चाहिए इसके लिए?
हाँ, हेल्दी कैंडल होगी तो ज़्यादा अच्छा है, हमारा फॉर्मेशन है वो ज़्यादा पावरफुल होगी।
मतलब बॉडी अच्छी होनी चाहिए।
जी हाँ।
ठीक है सर, थैंक यू।
ओके।